नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Tak, आपके साथ मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। एक वक्त ऐसा था हिंदुस्तान में जब कोविड 19 के आने के साथ ही जिंदगी बचाने और रोजी रोटी के सवाल के बीच इस पूरे देश को संघर्ष करना पड़ा था। अर्थव्यवस्था ने भारी चोट सही, लेकिन क्या इस बार के बजट के बाद एक रास्ता खुलेगा? Aaj Tak पर बेहद खास मेहमान हमारे साथ भारत के chief economic advisor KV KV Subramanian ji यहाँ पर मौजूद हैं, जिनसे हम बातचीत करेंगे। कृष्णमूर्ति वेंकटा सुब्रमण्यम जी, बहुत बहुत स्वागत आपका Aaj Tak पर।
नमस्कार।
आपने ये कहा है कि जब बॉल स्विंग हो तो हम खेलें पुजारा की तरह, और जब स्विंग नहीं हो तब हम खेलें पंत की तरह। तो हमें ये बताइए कि जो 11 परसेंट का ग्रोथ आप बता रहे हैं इक्कीस बाईस में, ये स्विंग है या विदाउट स्विंग है?
<laughs> तो हमने ये जो उदाहरण था इसलिए बतलाया था कि जब पहले पाँच छः महीने जब महामारी जब चल रही थी, अनिश्चितता बहुत ज़्यादा थी, तो उस समय जो है ध्यान से चलना होता है और पुजारा की तरह बैटिंग भारत सरकार ने पुजारा की तरह की आवश्यकताओं पे ध्यान दिया। जैसे पुजारा अपना विकेट बटा बचाना जो है आवश्यक समझते हैं, उसी तरह अब भारत भारतीय सरकार ने लोगों का के लिए जो अनाज का 80 करोड़ लोगों के लिए फ्री अनाज दिया, मुफ्त अनाज दिया। वैसे ही कंपनियों के लिए जो ऋण है, emergency credit, liquidity measures, direct benefit transfers, ये सब दिए गए। उसके बाद जब अनलॉक फेज जब शुरू हुआ और अनिश्चितता कम हो गई और जो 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 रिस्ट्रिक्शंस थी इकोनॉमिक गतिविधियों में वो जब हटाए गए, तो तब भारत सरकार ने जो डिमांड पे और डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग पे एक्चुअली ध्यान देना शुरू किया। जैसे कि आपने देखा होगा आत्मनिर्भर भारत तीन के पैकेज में एक वेज सब्सिडी प्रोग्राम लाया गया, एक प्रतिशत जीडीपी के अनुपात में फिस्कल फिस्कल जो स्पेंडिंग है उसको उसको और बढ़ाया गया। इसी तरह यदि आप जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है इसको देखें तो अक्टूबर के महीने में सरकार का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो 60 प्रतिशत से बढ़ा। नवंबर के प्रतिशत में हर माह माह में के माह में कंपैरिजन करें, मंथ ऑन मंथ कंपैरिजन, तो नवंबर में करीब 150 प्रतिशत बढ़ा और दिसंबर में दोबारा 60 प्रतिशत बढ़ा। तो और यही आगे चल के भी इस तीन महीनों में भी होगा। तो ये इसीलिए उदाहरण दी गई कि पहले जो पाँच छः महीने जब अनिश्चित अनिश्चितता थी तब पुजारा की तरह बैटिंग हुई और उसके बाद अभी पंत की तरह बैटिंग हो रही है। और जैसे प्रधानमंत्री साहब ने भी बताया कि जो पिछले इससे पहले जो आत्मनिर्भर भारत के तीन पैकेज आए वो एक मिनी बजट जैसे थे, तो यही है पचास ओवर का एक सिलसिला चल रहा है।
मेरे सवाल में भी एक स्विंग था सर, वो आप पकड़ नहीं पाए। मेरे सवाल में ये स्विंग था कि ये 11 परसेंट रियलिस्टिक है या नहीं? क्या वाकई, मतलब आप देखिए कि हम 18-19 में छह दशमलव, मतलब पैंडेमिक के पहले भी जो हमारी जीडीपी थी साढ़े छह फीसदी थी, फिर बीस में हम और नीचे गिरे, चार फ़ीसदी पर आए और उसके बाद तो हमने नेगेटिव तक सात परसेंट के से ज़्यादा हम गिरे। अब मेरा सवाल यह है कि आप कह रहे हैं अगले साल में हम पहुँच जाएँगे ग्यारह परसेंट, तो ये ये रियलिस्टिकली आप कैसे समझाएँगे? पाँच चीज़ें हमें ऐसी बताइए जिससे ये मुमकिन हो पाएगा इस बार।
हाँ हाँ। पहला तो जैसे हमने दिखलाया है कि जो रिकवरी जो है वी शेप्ड हो रही है।
हाँ।
तो जैसे पहली तिमाही में करीब चौबीस प्रतिशत की घटी थी, दूसरी तिमाही में वो साढ़े सात प्रतिशत रह गई, तीसरी तिमाही में अनुमान है कि थोड़ी जो है पॉजिटिव रहेगी, मार्जिनली पॉजिटिव, और चौथी तिमाही में और विस्तार होगा और आगे बढ़ेगी। तो ये जो वी शेप जो चल रहा है, और इसमें भी जो क्रिकेट का उदाहरण है वो काफ़ी उचित है। 36 पे ऑल आउट हो गई, वो एक्चुअली आपके 24 प्रतिशत जो जैसी घटी थी उसके उसके बराबर था। उसके बाद अगले टेस्ट मैच में जीता और जाके सीरीज जीते, तो वो जो वो वी शेप को जो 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 ऊपर जो डायरेक्शन था वैसा ही भारतीय अर्थव्यवस्था का भी परफॉर्मेंस रहा है। और आगे चल के एक तो ये है कि जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आप यदि देखें तो जो परचेसिंग मैनेजर्स इंडेक्स कहते हैं, तो उसमें कुछ महीनों में करीब सात आठ साल में जैसी जो जो लेवल नहीं हुई थी वो इस बार हुई है जो अनलॉक फेस में। और इसके अलावा सर्विस सेक्टर में यदि देखें तो सर्विस सेक्टर के कुछ सेक्टर हैं जैसे कि ट्रैवल टूरिज्म जो कि कॉन्टैक्ट सेंसिटिव हैं, उनमें अभी भी मंदी है, लेकिन बाकी सेक्टर्स में काफ़ी वृद्धि आई है। और जो पीएमआई है, ये तो मुझे ज़रूर मेरा मेरा, मेरा विश्वास है कि 11 प्रतिशत ज़रूर आएगा आगे आगे आगे, आगे साल में।
आपको रियलिस्टिक लग रहा है ये? एकदम सोच समझ के आप बोल रहे हैं, क्योंकि हमने जितने एस्टिमेट्स पहले किए कई बार हम नीचे रह गए हैं।
हाँ हाँ हम देखिए ये तो मैं ये लेकिन ज़रूर बताऊँगा कि अर्थशास्त्री जो है एक एस्ट्रोलॉजर नहीं होता, अनुमान लगाता है, अनुमान लेकिन सिद्धांतों को लेकर लगाता है, और इसमें विश्वास के साथ मैं मैं अनुमान लगा रहा हूँ और हमारी टीम अनुमान लगा रही है कि 11 प्रतिशत की वृद्धि ज़रूर आएगी आगे साल में।
आपका बहुत स्ट्रेस है इंडियाज ग्रोथ स्टोरी पे, आप उस नैरेटिव को बहुत बड़ा करना चाहते हैं। आप बार बार कहते हैं कि, और हमारे जो सर्वे है इकोनॉमिक उसमें भी आप लोगों ने कह दिया है कि मूडी बड़ा मूडियल हो गया है, स्टैंडर्ड एंड पुअर का बड़ा पुअर रेटिंग है, और आईएमएफ ने हालाँकि साढ़े ग्यारह फीसदी के आसपास का अनुमान लगाया है। एक देश एक ओपिनियन और ग्रोथ स्टोरी के नैरेटिव पर क्या अपनी अर्थव्यवस्था के फैक्ट्स और नंबर्स को आगे ले जा सकता है? क्या इस तरह की हिम्मत हम दिखा सकते हैं इस वक्त, और किस बना पर हम धत्ता कर सकते हैं इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज को?
पहला तो ये कि यदि आप देखें, और पहले अध्याय में वॉल्यूम वन के हमने दिखाया है कि किस तरह की जो पॉलिसी मेकिंग, जो नीतियां ली गई वो काफ़ी साहसपूर्ण ली गई, क्योंकि जो जो शॉर्ट टर्म पेन जो कहते हैं, महामारी के के कारण शॉर्ट टर्म पेन थी, लेकिन लॉन्ग टर्म गेन पे ध्यान दिया गया, और इसके लिए साहस ज़रूरत ज़रूरत पड़ता है। और सिर्फ भारत में ही नहीं, बाकी जैसे आईएमएफ के मैनेजिंग डायरेक्टर ने भी कहा है कि भारत ने काफ़ी पारदर्शिता दिखाई है जिस तरह नीतियों को अपनाया है। तो वो ये जो मेच्योर पॉलिसी मेकिंग है ये इन्वेस्टर्स देखते हैं और इन्वेस्टर्स देख के वो आप एफडीआई में देख रहे हैं, जिस तरह की एफडीआई आई है, एफडीआई जो, जो, जो पैसे लगाते हैं वो एक्चुअली एज जैसे हिंदी में people put their money where their mouth is and तो
मतलब वो सिर्फ डबल डिजिट में इंडिया को दिखा रहे हैं इस वक्त आईएमएफ, चाइना को भी 8.5 नंबर 2 पे, और नंबर 3 पर उसके बाद स्पेन है 5.9 और उसके बाद फ्रांस चार से जरा ऊपर।
हाँ, और ये सिर्फ ये सिर्फ अगला अगला साल ही नहीं, अगले,
ये कैसे डिकोड करें कि बाकी रेटिंग एजेंसीज जो है और आईएमएफ में ये डिफरेंस क्यों है ओपिनियन में?
क्योंकि भारत की जो आप, आप यदि फंडामेंटल्स देखें तो हमारी जो पॉपुलेशन है यंग पॉपुलेशन है और जिस तरह के रिफॉर्म्स किए जा रहे हैं, भारत एकमात्र देश है जिसने इतने सारे रिफॉर्म्स किए हैं इस महामारी के दौरान।
हाँ।
और यदि आप नीतियों को भी देखें तो भारत ने न सिर्फ डिमांड साइड में काम किया, सप्लाई साइड में भी काम किया है। बाकी किसी देश ने ऐसा इतने सारे रिफॉर्म्स नहीं किए। लेबर रिफॉर्म्स जो कि 30 साल से कहे जा रहे थे लेकिन 30 साल से अमल नहीं हुए, इस साल हुए हैं। जो आपकी एमएसएमई डेफिनेशन जिसके कारण कंपनियाँ एकदम बौनी रह जाती थी उसको भी चेंज किया गया। जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है, जहाँ हम 120 के ऊपर रहते थे वहाँ पे 60 में आए हैं। 2000 में, 2014 में हम 120 के पीछे रहते थे और अभी 60 में आए हैं। तो इस तरह की जिस तरह इतने सारे नीतियों जो पारदर्शिता के साथ ली जा रही हैं, इसीलिए जो, जो विश्व है भारत की ओर देख रहा है और अगले 10 वर्षों में एक्चुअली अगले दशक में भारत में एक्चुअली काफ़ी अच्छी वृद्धि होएगी। वृद्धि का और विकास की जो दर है वो साढ़े छः सात प्रतिशत तक रहेगी और बड़े देशों में बाकी किसी देश का इतना रहेगा ये मेरा मैं, मैं, मुझे नहीं लगता, भारत ही एकमात्र रहेगा ऐसा।
अब chief economic advisor साहब, कुछ दो तीन जो बड़े मुद्दे इस देश के एस्टैब्लिशमेंट और पॉलिटिक्स में सामने हैं उनको मैं कनेक्ट करती हूं इकोनॉमिक सर्वे से। सबसे पहले हमारे इकोनॉमिक सर्वे ने भी माना है कि लगभग तेरह फीसदी जो कृषि विकास दर था वो सत्रह अठारह फीसदी लॉकडाउन, और उसने हमें बहुत संभाला उस दौरान लॉकडाउन के बाद, और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का उल्टा हुआ, सत्रह अठारह के करीब थे वो तेरह दशमलव पांच पे पहुंच गए। क्या ये इकोनॉमिक प्रूडेंस नहीं होगा, क्या ये आर्थिक विवेक नहीं होगा कि कृषि के मुद्दे पर हम किसानों को अपनी तरफ करें? इसमें सरकार बुरी तरह से अभी जद्दोजहद कर रही है, एक सिचुएशन है बहुत अलार्मिंग। एग्रीकल्चर सेक्टर को क्या ये बहुत बड़ा सेटबैक नहीं है जो दो से तीन महीने के हम देख रहे हैं, और क्या सरकार को जल्द से जल्द इसका निवारण नहीं करना होगा? वो कृषि बिल को पीछे करने से कम में मारने को तैयार नहीं है, कृषि रिफॉर्म्स का क्या होगा?
देखिए, मैं तो अर्थशास्त्री हूं और अर्थशास्त्र पे ही बात करूंगा, अपनी मर्यादा के, के का, का उल्लंघन नहीं करूंगा।
लेकिन ये ज़रूर दोहराऊँगा कि जो कृषि कानून है, ये कानून इस जो हमारे छोटे किसान हैं उनको विशेषतः लाभ पहुँचा सकते हैं, क्योंकि जो आप यदि देखें पिछले 60-70 वर्षों से जो हो रहा है, जो छोटा किसान है उसके पास विकल्प नहीं होता। जब वो मंडी में जाता है तो मंडी के जो जो खरीदार होते हैं वो एक गुट होते हैं और वो गुट एक्चुअली उससे कहते हैं यहाँ बेचना है तो बेचना, फिर और कहीं तो तू बेच नहीं सकता। तो जब जब किसान, छोटा किसान के पास विकल्प आता है तो वो छोटा किसान कह सकता है कि आपने यदि मुझे सही सही दाम नहीं दिया तो मैं जाके किसी और के पास बेच सकता हूँ। ये तो एक कॉमन सेंस वाली बात है।
आपके कॉमन सेंस वाले पर एक कॉमन सेंस सवाल कि वो किसान पूछेगा कि ठीक है आपने मुझे ऑप्शन तो दिया, लेकिन मैं कल को प्राइवेट कंपनी के पास जाऊँगा तो आप मुझे एमएसपी की गारंटी वहाँ भी दे दो ना कि मुझे वो लूटे ना।
देखिए, इसमें यहाँ पे यदि आप देखें तो बाकी कितने सेक्टर्स हैं, और एक मैं उदाहरण दूँगा, जैसे कई बार लोग ये कहते हैं कि लैंड पे, पे प्रॉब्लम आएगा। यदि मैं एक ओला कैब लेता हूँ, ओला कैब में सफ़र करता हूँ, तो उसके बाद वो ओला कैब तो मेरी नहीं होगी। आप जैसे उदाहरण के लिए आप लोग ये ये शो जो है इस घर पे शूट कर रहे हैं, तो आपने आधा घंटा इसका इस्तेमाल किया, इसके, इसके लिए ये घर आपकी तो नहीं हो गई ना, तो ये तो सरकार की दी हुई है, दी हुई है। इसी तरह एक्चुअली जब बाकी क्षेत्रों में ऐसा नहीं होता तो ये ऐसा कैसा है कि सिर्फ एग्रीकल्चर में ऐसी बात की जाती है कि आपने यदि कि लैंड को इस्तेमाल कर दिया तो लैंड किसी और को हो जाएगा। तो ये तो एक्चुअली अफवाहें हैं जिनका कोई मूल जो सिद्धांत है अर्थशास्त्र के उससे कुछ लेना देना है नहीं।
एमएसपी गारंटी प्राइवेट सेक्टर में भी मिले, मैं वापस उसी सवाल पर जा रही हूं, इसको लेकर इकोनॉमिक जो आर्थिक नजरिए से हम देखें तो क्या ये मुमकिन है सरकार के लिए ऐसा करना?
इस, यहाँ पे भी मैं दोहराऊं बताऊँगा कि जब आप मान लीजिए आपने यदि ये कोट बेचना है, कोट खरीदने गए, तो बाकी किसी में कहाँ पे मिनिमम सपोर्ट प्राइस होती है? किसी और क्षेत्र में होती है मिनिमम सपोर्ट प्राइस कि बताता ये जो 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 खरीदता है वो कहता है कि मैंने तो इतना पैसा देना ही देना है, किसी और क्षेत्र में होती है? नहीं होती है। तो इसीलिए जो उसमें और उसमें यदि आर्थिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो उससे काफ़ी सारे और भी जो जो प्रॉब्लम्स हैं। और ये भी देखा जाए तो एक्चुअली मिनिमम सपोर्ट प्राइस तो अभी काफ़ी सारे कमोडिटीज़ में है। और दूसरी बात ये कि जो फार्म लॉज और एमएसपी का उनसे मेल जोल नहीं है। एमएसपी तो प्रोक्योरमेंट के लिए है, क्योंकि आप हमारी जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है उसके तहत हमने काफ़ी सारे परिवारों को जो जो मुफ्त में, में, में राशन तो देना ही पड़ता है, जिसके लिए सरकार को लेनी ही पड़ेगी, खरीदनी ही पड़ेगी, प्रोक्योरमेंट करनी ही पड़ेगी। तो हम एक्चुअली दो मुद्दे जो कि काफ़ी अलग हैं उनको हम जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। फार्म लॉज का और एमएसपी का अर्थशास्त्र में तो कोई लेना देना नहीं है, ये तो एक्चुअली अफवाह हैं जिनमें एक्चुअली इनको जोड़ा जा रहा है। तो मैं अर्थशास्त्री के रूप में इनको तो मैं नहीं जोड़ूँगा।
ठीक है, अब मैं बेरोजगारी के मुद्दे पर आती हूं, क्योंकि बेरोजगारी अगर आप देखें तो आज सबसे बड़ी समस्या है।
मंथ वाइज जो मैंने सीएमआईई का डेटा है वो रखा है अपने सामने। जनवरी के महीने में सात फ़ीसदी के आसपास था, लेकिन फिर जब ये हम अब अप्रैल के महीने में लॉकडाउन के बाद घुसे, अप्रैल, मई, जून, ये तेईस फ़ीसदी, इक्कीस फ़ीसदी, साढ़े दस फ़ीसदी के आसपास अनएम्प्लॉयमेंट रेट हुआ। हालाँकि दिसंबर और जनवरी में थोड़ा बेटर अभी हुआ है, लेकिन बेरोजगारी एक बहुत बड़ा कंसर्न है हिंदुस्तान के लिए। आपने भी कहा युवा ज़्यादा है इस देश में, ये कैसे एड्रेस होगा सुब्रमण्यम?
पहले तो मैं ये सरकार जो है, जो पीएलएफएस की डेटा है, जो periodic labour force survey, unemployment के आंकड़ों के लिए पीएलएफएस पे ही अपना वही सही आंकड़े होते हैं, क्योंकि जो सर्वे मेथडोलॉजी है वो सर्वे मेथडोलॉजी साइंटिफिक होनी चाहिए। और इसमें अभी और, और ये तो एक अलग बात हो गई, लेकिन इन आंकड़ों को संकेत हो सकता है, लेकिन इन आंकड़ों को मैं एकदम एक मतलब फाइनल, फाइनल वो तो नहीं लूँगा। दूसरी बात ये कि बेरोजगारी जो है महामारी के कारण, महामारी में आप ध्यान दें कि ये एक सौ साल में पहली बार ऐसी हुई है। और वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक ने जून के जो उनके एडिशन थी उसमें कहा था कि 150 वर्षों में ऐसा नहीं हुआ कि जितने देश हैं उनमें सब में इतनी जीडीपी, जीडीपी गिरेगी। तो जब 150 वर्ष में पहली बार ऐसा हो तो बाकी देशों में भी इसका असर पड़ा है। आप, आप, आप यही आंकड़े एक्चुअली यूनाइटेड स्टेट्स का लेके देखें, यूरोप का लेके देखें, तो जब अर्थव्यवस्था पे महामारी के कारण असर पड़ता है तो उसमें पड़ यहाँ पे भी आते, आ, आ, आता है असर। लेकिन इस पे आप ध्यान दें कि जिस क्या कदम लिए गए हैं, जो आत्मनिर्भर भारत थ्री में थी, तीन में जो, जो वेज सब्सिडी का जो प्रोग्राम था, तो ये संगठित क्षेत्र में नौकरियों, नौकरियाँ जो गई थी, जैसे मार्च से अक्टूबर तक जो नौकरियाँ गई हैं उनको भी वापस लेने के लिए, ला, लाने के लिए वेज सब्सिडी दी गई है। इसी तरह जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी, इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी जोर दिया जा रहा है। क्यों? क्योंकि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी जब इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है तो कंस्ट्रक्शन में काफ़ी वृद्धि आती है। तो और कंस्ट्रक्शन में असंगठित क्षेत्र के जो रोजगार हैं वो काफ़ी होते हैं। इसके अलावा संगठित क्षेत्र में भी जो सीमेंट कंपनियां, स्टील कंपनियां, उनमें भी डिमांड बढ़ती है, रोजगार आता है। तो ये इसके पहले भी जब आप उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2003 का यदि समय लें तो जब एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस हुई थी तभी भी काफ़ी असर पड़ा था। जब भी एक बाहर से एक शॉक लगता है तो अर्थव्यवस्था में असर पड़ता है। तब भारत ने इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग की जिससे कि ग्रोथ बढ़ी, रोजगार बने, तो वही चीज हमने पहले किया, दोबारा उसी को कर रहे हैं हम।
मतलब वही उसी में मैं जानना चाह रही हूँ एकदम लेमैन की तरह सर। अब chief economic advisor की तरफ ही तो देखेंगे सर, कुछ सजेस्ट कीजिए नौकरी के क्या तरीके हो सकते हैं। सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग और वो तो फैक्ट्रियाँ और ये सब काम तो चलता ही रहता है, कैसे डायरेक्ट मतलब एम्प्लॉयमेंट के और अपॉर्चुनिटीज देश में आए, इसमें आउट ऑफ द बॉक्स आपने क्या सोचा, क्या सजेस्ट किया?
वही, वही तो मैं कह रहा था कि जो वेज सब्सिडी प्रोग्राम जो दिया, मान लीजिए एक एम्प्लॉयर है जो अभी पंद्रह हज़ार का वेतन के वेतन में रोज़गार लेता है, तो यदि उसको पंद्रह हज़ार के बदले उसको सिर्फ तेरह हज़ार देना पड़े तो ऐसे उद्योगपति होंगे जो चलो एक दो और हमने हायर कर लिया। हर एक रोज उद्योगपति यदि एक्चुअली एक दो और नौकर नौकरशाही रखता है तो उसके जब जब आप उसका सब एग्रीगेट करते हैं तो काफ़ी जॉब्स बनती है। तो ये एक out of the box idea है जो जो लाया गया और उसका अमल भी किया गया है। इसके अलावा जो जैसे रियल एस्टेट सेक्टर्स हैं, रियल काफ़ी राज्य सरकारों ने ये किया है कि स्टैम्प ड्यूटी जो है कम किया है, जिससे कि जो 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 आपकी जो फ्लैट्स होती हैं उनकी जो बिक्री है वो बढ़ जाए तो और रियल एस्टेट सेक्टर में और वृद्धि आए, क्योंकि रियल एस्टेट सेक्टर जो है काफ़ी काफ़ी महत्व रखता है आपका संगठित और असंगठित क्षेत्र में नौकरियों नौकरियां लाने के लिए। इसके अलावा जो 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 हमने मैन्युफैक्चरिंग में किया कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में यदि आप चीन को देखें, बाकी देशों में काफ़ी नौकरी वहाँ पे बनते हैं, तो इसीलिए जो रिफॉर्म्स आपके लेबर रिफॉर्म्स से एमएसएमई डेफिनेशन, जो जो पीएलआई स्कीम, ये सब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को और और विगर लाने के लिए उसमें एक्चुअली कदम लिए गए हैं। देखिए, जादुई छड़ी किसी के बात नहीं होती, लेकिन अच्छे कदम लिए जाने चाहिए जिसका प्रभाव आता है दो तीन छः महीनों में और वो आएगा।
अब आम आदमी की जिंदगी में सीधे पहुँच जाते हैं, उसको पेट्रोल, डीजल और खाने का सामान। पेट्रोल डीजल की कीमतें ऑल टाइम हाई पर हैं। पेट्रोल 69% टैक्स, डीजल 58%। क्या इस तरफ कुछ हो सकता है कि आ, कीमतों को कंट्रोल करने के लिए क्या कुछ कदम उठाए जा सकते हैं, जिसके बाद मैं इन्फ्लेशन पर आऊं?
तो कीमत जब आप बात करते हैं तब इन्फ्लेशन की बात तो आ ही जाती है, तो दोनों मिला के ही बात कर देता हूं मैं।
टमाटर बहुत महँगा हो गया सर, वैसे ही प्याज की हालत है, जनता कह रही क्या करें। और आप देखिए कि शायद जो अमीर थे उन्होंने बहुत नहीं खोया इस लॉकडाउन में, लेकिन जो गरीब थे, जिसको कई इकोनॉमिस्ट के स्लाइस कहते हैं, जो अमीर थे वो ऊपर गए और जो गरीब थे वो और नीचे चले गए। ये कॉन्ट्रडिक्शन कैसे एड्रेस करेंगे आप, विरोधाभास?
इसमें यदि आप ध्यान दें कि दिसंबर की माह में जो जो आंकड़े आए हैं उसमें वेजिटेबल्स और टोमेटोज, टमाटर, आलू, प्याज के दामों में काफ़ी कम कमी हुई है। तो ये पहले समझें कि क्यों बढ़ी, क्यों क्यों थी। जब जब लॉकडाउन लगा था तो जब एक शहर से दूसरा शहर इनको इनको भेजना पड़ता है तो रात में मान लीजिए जा ना पाएँ तो वो जो है सड़ जाते हैं और सड़ने के कारण जो सप्लाई कहते हैं, सप्लाई कम हो जाता है और जिसके चलते आपके दाम, इसमें दाम बढ़ जाते हैं। तो वही चीज़ जो जो पहले हो रहा था, अभी दोबारा अभी अनलॉक फेस में क्योंकि ऐसी जो रिस्ट्रिक्शंस थी वो हट गई, तो अब सप्लाई में अब सप्लाई अच्छी हो गई है और कीमतें जो है कम कम हो रही है और आगे चल के और भी कम हो रही है होएंगी जब प्रोड्यूस आपकी मार्केट में आएगी जो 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 क्रॉप्स हैं। तो आगे चल के इन्फ्लेशन की जो जो दर है वो ज़रूर कम होगी, क्योंकि इन्फ्लेशन शुरू हुई थी आपकी वेजिटेबल्स, टमाटर, आनियन, प्याज और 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 आलू के दाम से, जो कि आपके बाकी खाद्य पदार्थ में आई, उसके बाद सीपीआई में आई। तो वही चीज़, वही जो सिलसिला है आगे चल के, के उसके विपरीत होगा कि कमी आएगी।
चूँकि आपने टैक्स की बात की, इसीलिए मैं टैक्स से ही जुड़ा हुआ सवाल पूछती हूँ कि क्या मिडिल क्लास को थोड़ी राहत मिलेगी? थोड़ा पैसा बचेगा तो थोड़ा स्पेंडिंग ज्यादा करेगा, अल्टीमेटली इकोनॉमी को ही बूस्ट मिलेगा।
तो इसमें जो हम ये बतला रहे हैं कि भारत सरकार को इस समय, क्योंकि एक मंदी का एक, एक समय चल रहा है, इस समय इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। और क्योंकि ऐसा समय जब आता है, इसमें जो हमने काउंटर सिक्लिकल फिस्कल पॉलिसी की बात करी है, उसका मतलब ये है कि किसी भी अर्थव्यवस्था में अप और डाउन होते हैं, और जब फिस्कल पॉलिसी जो है आपका काउंटर सिक्लिकल होता है, मतलब कि जब, जब इकोनॉमी अच्छी कर रही है तब जब आपका जो, जो, जो सरकार है वो उतनी खर्च ना करे और उसमें तब जमा करे, और जब सरकार, जब इकोनॉमी उतनी अच्छी नहीं करे तब सरकार एक्चुअली और खर्च करे। तो ये ज़रूरी है इस समय एक्चुअली कि सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर में, हेल्थ में, इन दोनों इनमें एक्चुअली काफ़ी खर्च करे, ताकि उससे जो है डिमांड आएगी। क्योंकि वैक्सीनेशन जब होगा, वैक्सीनेशन से काफ़ी डिमांड आएगा, क्योंकि लोगों में जो थोड़ा डर जो है, अभी भी भय है कि यदि हम एक मसाज के लिए गए या फिर ट्रैवल में गए तो उससे जो है हमें शायद हम कोविड, कोविड लग जाएगा। तो वैक्सीनेशन जब होगी उससे ये डर कम हो जाएगा और बाकी जो इससे कोविड से पहले की जो हमारी ज़िंदगी थी वो एक्चुअली दोबारा वैसे ही शुरू हो जाएगी, तो उससे डिमांड अच्छा आएगा। उसी पे हमें ध्यान देना है अभी।
तो आप कह रहे हैं वित्तीय घाटा, फिस्कल डेफिसिट की सरकार चिंता ना करे, इस वक्त स्पेंडिंग ज्यादा करे हर हर ऐसे सेक्टर में जिससे कि ग्रोथ हो।
यही
वैक्सीन क्या है इस बार आप बताइए। एएफ की वो वैक्सीन तो हम भारत बायोटेक और सीआईआई का, एसआईआई का लगा रहे हैं, लेकिन अर्थशास्त्र के लिए, अर्थव्यवस्था के लिए इस बार वैक्सीन क्या है?
अर्थव्यवस्था, वही मैं कह रहा हूं कि अर्थ <laughs> वही मैं कह रहा हूं कि अर्थव्यवस्था के लिए भी वैक्सीन वैक्सीन है।
उसको तो ज्यादा वैक्सीन की जरूरत है। हाँ।
क्यों? क्योंकि जब लोग वैक्सीनेट होंगे तो उससे जो है सर्विस सेक्टर में जो है मंदी है वो कम होगी, और भारत में करीब 60% जो आपकी कंट्रीब्यूशन है सर्विस सेक्टर से आती है। तो, तो इसीलिए वैक्सीन भी हेल्थ सेक्टर के लिए तो है ही, अर्थव्यवस्था के लिए भी वैक्सीन है। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी हेल्थ केयर जो स्पेंडिंग है और रियल एस्टेट में जो, जो एम्फेसिस है, ये सब ये भी और भिन्न तरह के वैक्सीन है हमारी अर्थव्यवस्था के लिए।
ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ सुब्रमण्यम जी जुड़ने के लिए और तमाम बातें अर्थव्यवस्था में कैसे सुधार हो, बेहतर हो, इस पर चर्चा करनी है। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaj Tak.
नमस्कार।